यहाँ हमारे पास एक Jack 9100BS कंट्रोल बॉक्स है। इधर यह कंट्रोल पैनल बंद हालत में है। जब हम कंट्रोल पैनल को पावर देते हैं तो डिस्प्ले एलईडी ऑफ ऑन होता है। आइए कंट्रोल पीसीबी बोर्ड खोलें और समस्या का पता लगाएँ। यह समस्या मुख्य रूप से या तो लो वोल्टेज साइड में शॉर्ट सर्किट या एसएमपीएस सर्किट में कुछ खराबी के कारण होती है। तो सबसे पहले हमें 5 वोल्ट की जाँच करनी होगी और 15 वोल्ट की लाइनें, कहीं कोई शॉर्ट सर्किट तो नहीं। इसके लिए सबसे पहले हमें इस माइक्रोकंट्रोलर को जांचना होगा। फिर यह 2272 ओपैम्प आईसी, फिर इस फैन 73892 आईजीबीटी गेट ड्राइवर आईसी की जांच करें। ड्राइवर आईसी के पिन 1 15 वोल्ट वीसीसी और पिन 13 ग्राउंड के बीच शॉर्ट सर्किट की जांच करें। 5 वोल्ट लाइन में शॉर्ट सर्किट के लिए इस कैपेसिटर की जांच करें। यदि मेरे द्वारा बताए गए लो वोल्टेज साइड सेक्शन में कोई शॉर्ट सर्किट नहीं है तो एसएमपीएस सप्लाई सेक्शन के सभी हिस्सों की जांच करें। इस स्विचिंग आईसी को बदलें, वाइपर 22 इस जेनर डायोड की जांच करें। आइए परीक्षण शुरू करें, देखें कि समस्या कहाँ है। मल्टीमीटर को बीपिंग मोड में रखें शॉर्ट सर्किट का पता लगाने के लिए।
15 वोल्ट लाइन का परीक्षण करें। 15 वोल्ट सप्लाई या ड्राइवर आईसी में कोई शॉर्ट सर्किट नहीं है। अब 5 वोल्ट सेक्शन का परीक्षण करें। यहाँ हमारे पास 5 वोल्ट लाइन में शॉर्ट सर्किट है। इसका मतलब है 5 वोल्ट सेक्शन का कोई भी हिस्सा क्षतिग्रस्त है। यह माइक्रोकंट्रोलर या यह 2272 आईसी या कोई कैपेसिटर या डायोड या वोल्टेज रेगुलेटर आईसी खराब है। हमें सटीक हिस्से का पता लगाना होगा जो खराब हैं। इसके लिए हम पीसीबी से प्रत्येक कंपोनेंट्स को एक-एक करके निकाल सकते हैं और उनका परीक्षण कर सकते हैं। ऐसा करने से हम क्षतिग्रस्त कंपोनेंट्स को आसानी से ढूंढ सकते हैं। लेकिन यह बहुत समय लेने वाली प्रक्रिया है और कभी-कभी कठिन भी होती है। तो यहाँ मैं क्षतिग्रस्त कंपोनेंट्स को ढूँढने के लिए शॉर्ट सर्किट किलिंग तकनीक का उपयोग कर रहा हूँ। इसके लिए हमें 3.3 वोल्ट और 1.5 एम्पियर से 3 एम्पियर डीसी बिजली की सप्लाई की आवश्यकता है। यहाँ मैं 12 वोल्ट ट्रांसफार्मर से 3.3 वोल्ट और 1.5 एम्पियर डीसी बिजली की सप्लाई उत्पन्न करने के लिए इस बक कन्वर्टर सर्किट का उपयोग कर रहा हूँ। 5 वोल्ट से अधिक का उपयोग न करें, अन्यथा यह अच्छे कंपोनेंट्स को नुकसान पहुंचाएगा, क्योंकि हम इस डीसी सप्लाई का उपयोग 5 वोल्ट की आपूर्ति लाइन में कर रहे हैं। हम आपको सलाह देते हैं कि आपको 5 वोल्ट से कम का उपयोग करना चाहिए। अब इस डीसी 3.3 वोल्ट पावर सप्लाई को पीसीबी की 5 वोल्ट सप्लाई लाइन से कनेक्ट करें। कुछ रोजिन लें और रोजिन के धुएँ को पीसीबी के सभी कंपोनेंट्स में फैलाएँ।
अब 3.3 वोल्ट पावर दें और कुछ सेकंड प्रतीक्षा करें। खराब कंपोनेंट गर्म हो जाएँगे और रसिन पिघल जाएँगे। इस तरह हम क्षतिग्रस्त कंपोनेंट को आसानी से ढूंढ सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि यह 2272 ओपैम्प आईसी गर्म हो गया है और रोसिन को पिघला रहा है, इसलिए यह आईसी हमारे पीसीबी में खराब हो गया है। अन्य सभी कंपोनेंट्स को एक बार जांचें। बाहरी 3.3 वोल्ट पावर सप्लाई हटा दें। फिर खराब आईसी को हटा दें पीसीबी से। खराब आईसी को हटाने के बाद पावर को पीसीबी से कनेक्ट करें और जांचें कि यह काम कर रहा है या नहीं। एलईडी डिस्प्ले पर एरर दिख रहा है, इसका मतलब है कि पीसीबी काम कर रहा है। पीसीबी को ठीक से साफ करें।
इस नए आईसी को पीसीबी में ठीक से लगाएँ। अब अंत में सभी वोल्टेज की जाँच करें। पाँच वोल्ट ठीक है। हमें 15 वोल्ट की जगह 16 वोल्ट मिल रहा है, जो ठीक भी है। इस सेक्शन में 14 वोल्ट से 17 वोल्ट तक हो सकता है। तो हमारी पीसीबी रिपेयरिंग पूरी हो गई है, अब यह ठीक है। आइए पीसीबी को वापस कंट्रोल पैनल में रखें और उसका परीक्षण करें।
अभी हमारा कंट्रोल पैनल ठीक से काम कर रहा है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।